इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Lifeherbs Daibsol Capsule एक आयुर्वेदिक उत्पाद है जो शरीर में रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखता है और मधुमेह को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसके अलावा यह आपको मधुमेह से जुड़ी सभी जटिलताओं से भी छुटकारा दिलाने में सक्षम बनाता है। मधुमेह के लिए यह आयुर्वेदिक दवा तेरह अत्यधिक प्रभावी जड़ी बूटियों का उपयोग करके तैयार की गई है, जो आपको बिना किसी दुष्प्रभाव के मधुमेह और इसकी जटिलताओं से लड़ने में मदद करती है। इसमें मौजूद शक्तिशाली जड़ी बूटियों के कारण ये टाइप एक और टाइप दो मधुमेह को प्रबंधित करने में मदद करता है। गुड़मार इंसुलिन के स्राव को बढ़ाने में मदद करता है और कोशिकाओं को भी पुनर्जीवित करता है, जिनका रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में महत्वपूर्ण योगदान होता है। यह अपने सूजनरोधी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों के कारण मधुमेह यानी कि टाइप दो मधुमेह सहित के प्रबंधन में प्रभावी है। यह मुक्त कणों से होने वाली अग्न्याशय कोशिका क्षति को भी रोकता है। जामुन के बीज में एल्कलॉइड होते हैं जो स्टार्च को ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं और लगातार प्यास लगने और बार बार पेशाब आने जैसे मधुमेह के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, Herbo Daibsol Capsule एक प्राकृतिक ग्लूकोज नियामक है जो ग्लूकोज चयापचय को बेहतर बनाने में मदद करता है। दो, यह आयुर्वेदिक रक्त शर्करा नियामक पूरी तरह से प्राकृतिक अवयवों से बना है और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है। तीन, एंटीऑक्सीडेंट और सूजन रोधी जड़ी बूटियों का एक अनूठा मिश्रण आपके गुर्दे, तंत्रिकाओं और आंखों की दीर्घकालिक जटिलताओं को रोकने में मदद करता है। चार, डायबिसोल कैप्सूल मधुमेह से संबंधित बार बार होने वाले लक्षणों जैसे प्यास, बार बार पेशाब आना, थकान और थकावट को प्रबंधित करने में मदद करता है। पाँच, ये फॉर्मुलेशन एंटीऑक्सीडेंट के साथ है जो ऑक्सीडेटिव तनाव को रोकने में मदद कर सकता है। छह, Herbo Daibsol में आंवला होता है जो मधुमेह को प्रबंधित करने में मदद करता है और शरीर में कार्बोहाइड्रेट चयापचय को नियंत्रित करता है। सात, Herbo Daibsol एक आजमाया हुआ पूर्णतः प्राकृतिक कैप्सूल है जो कोई दुष्प्रभाव नहीं होने का वादा करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।